हाई गाइज वेलकम बाक तो मैं चानल व्लोगिवाइब्स विट अभी आएम अवंधी और आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूं फाइल वेज में हम कैसे बहुत ही प्यारे से स्कुर्ट को मैंने यहां पर इंडोएस्टन स्कुर्ट लिया है जिसके से बेस पे थोड़ा स अब वर्डर है ट्रेडिशन का तच देने के लिए इसको मैंने फाइव वेज में ब्यूटिफुल वेज में स्टाइल किया है यह आप अपकमिंग फेस्टिवल्स के लिए वेडिंग्स के लिए जरूर यूज कर सकते हो यहां पर मैंने ब्लाक कलर लिया है पर आप कोई भी सॉलिड कलर के साथ यही सेम आउटफिट्स क्रियेट कर सकते हो या फिर मैंने प्लेन लिया है तो आप इवन आपका थोड़ा ट्रैडिशनल हेवी लहंगा भी हो तो उसको भी इसी सेम वेज में बहुत यूनीक वेज में स्टाइल कर सकते हो तो विदाउट फॉर्दर डू लेट्स के स्टाइग विद्ध विडियो यहां मैंने अनारकली लुक क्रियेट किया है मैंने ब्लाउज पहन लिया है प्लेन वाला आप चाहे तो वर्ट वाला भी यूज कर सकते हो मैंने अंगूती पहनी है और स्टेट्मेंट नेकलेस पहना है और एक लच चे साथ लुक क कंप्लीट किया है आप दुपट्टा चाहे तो ले सकते हो या फिर स्किप भी कर सकते हो मैंने दुपट्टा निकाल के सेम लुक पे ट्रडिशनल जाकेट पहना है मुबाइल लच लिया है और मोटी के सैट के साथ लुक को कंप्लीट किया है यहाँ पे मैंने चूड़ी, नेकपीस और येरिंग्स पहने है और नर्द भी मैंने यहाँ पे ब्राइट ओरेंज कलर की कुर्टी पहनी है स्कूर्ट के उपर जिसको स्लिट है सारी तरफ से ताकि मेरा स्कूर्ट का फ्लैर बहुत अच्छे से उबर के आए और मैंने दुपट्टा भी लिया है आप चाहे तो दुपट्टा स्किप कर सकते हो आप चाहो तो नेकलेस पहन सकते हो या स्किप भी कर सकते हो यहां मैंने बहुत ही हेवी ब्लाक कलर के एम्डॉडर तुपट्टा लिया है और एक स्टेट्मेंट क्लच लिया है उसको कम्प्लीट करने के लिए और सिफ यहरिंग्स पहने हैं क्योंकि अल्ड़ेडी लूग बहुत हेवी है मैंने आपे इस कौन के उपर शर्ट के फर्स्ट्री बड़नस खलोज करके टायप कर लिया है नीचे और स्लीव को फोल कर लिया है इसके उपर मैंने स्टेट्मेंट बैग और युरिंड्स पहन लिए है और लुक को कम्प्लीट कर लिया यह सिंपल लुक है अगर आपको मेरी स्टाइलिंग टिप्स फसंद आ रहे हैं तो ज़रूर लाइक कीजिए ज़्यादा सजादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट सेक्षन में मुझे ज़रूर पताना कि सबसे अच्छी स्टाइल इन में से आपको कौन सी लगी इस वीड के लिए पस इतना ही मिलते हैं नेक्स रीग बाई